मामा शिवराज की महत्वाकांक्षी दीनदयाल रसोई योजना का जायजा लेने अब mp तक की टीम पहुंच गई है Gwalior. यहां ये रसोई केंद्र बस स्टैंड के पास बना है, लेकिन इस रसोई केंद्र की हालत देखिए, चारों तरफ गंदगी का अंबार लगा हुआ है। कोरोना काल में जब पूरी दुनिया सफाई को मूल मंत्र मान रही है, उस वक्त भोजनालय जैसे पवित्र स्थल पर गंदगी का ढेर लगा हुआ है। दीनदयाल रसोई योजना की रियलिटी टेस्ट के पहले ही मानक में यह केंद्र फेल हो गया। रसोई केंद्र के बोर्ड के मुताबिक आज के दिन यहां पर छोले चावल और रोटी बनना चाहिए, लेकिन ग्राहकों को मिल रहा है सिर्फ 5 रोटी और आलू की सब्जी, जबकि शिवराज सरकार का दावा है कि इन केंद्रों पर भरपेट भोजन मिलेगा। अब इस केंद्र को संचालित करने वालों की सुन लीजिए। महाशय कह रहे हैं कि चावल खत्म हो गया, इसलिए आज सिर्फ रोटी दी जा रही है।
आज क्या क्या खाने में दिया गया है?
आज खाने में यहाँ रोटी सब्जी,
सब्जी कितनी रोटी देते हो?
एक 5 रोटी देते हैं। आज चावल नहीं है, चावल ख़त्म हो चुका है, तो उसके बगैर रोटी एक्स्ट्रा दे रहे हैं।
तो चावल पहले से आपने नहीं सूचना दी कि छोले बनना चाहिए थे, आज मंगलवार है, रोटी चावल आलू मटर छोले होना चाहिए, लेकिन नहीं है, केवल पेट भी नहीं भर रहा है, लोग भूखे हैं, परेशान हैं।
नहीं, लोगों को बराबर मैंने उसको बोला है ज़्यादा से ज़्यादा खाना दो और आप लोगों का पूरा पेट भर के संतुष्ट करके भेजो।
लेकिन लोग तो कह रहे हैं ना, बैठे हैं
नहीं, आप अभी मैंने आपके सामने थोड़ी देर पहले ही अभी उसको टोका है। मैंने कहा कोई अगर अलग से रोटी की डिमांड करता है आप उसको बराबर रोटियां दो।
वो तो अब हमारे सामने तो
नहीं, आपके सामने नहीं, आप ये हमारा हमेशा का वो है, हम नहीं चाहते कि कोई हमारे यहाँ से असंतुष्ट जाए।
मैनेजर साहब भले ही कोई बहाना बनाए, लेकिन इस योजना का नियम यही है कि मेन्यू के हिसाब से ग्राहकों को भोजन दिया जाए, यानी दूसरे मानक में भी यह केंद्र फेल हो गया। अब mp तक रिपोर्टर सर्वेश पुरोहित ने इस केंद्र में भोजन कर रहे ग्राहकों से उनकी राय जानने की कोशिश की, लेकिन ग्राहकों की जो राय है वो सुनकर शायद मामा शिवराज भी खुश ना हो।
बस मेरे को भोजन में सिर्फ आलू मिले हैं और रोटी मिली है 4। इसके बाद दोबारा लेने गया तो उन्होंने एक रोटी और मेरे को थोड़ी सी सब्जी और दे दी, बोले बस यही मिलेगा, इसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा।
कैसी क्वालिटी है?
क्वालिटी तो ठीक ही ठाक है, मतलब वो नहीं है क्वालिटी जो मतलब मिलना चाहिए यहाँ पे। जो उन्होंने पेपर में जो घोषणाएं होती हैं, अभी शहीद भगत सिंह ने 2-3 इनका उद्घाटन किया है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे कुछ नहीं दिखा मेरे को।
अल्टीमेट कुछ नहीं है सर। देश जाएगा गड्ढे में। एक दिन देश में नेताजी बैठे होंगे, यहीं बैठे होंगे, उनका आलू भी नहीं मिलेगा। मैं लिखित में दे रहा हूँ।
मतलब जिन गरीबों के लिए ये भोजनालय खुला है वो भी इससे संतुष्ट नहीं है। हाँ, उनके पास पैसे नहीं है तो वो मजबूरी में यहाँ भोजन कर रहे हैं, लेकिन तीसरे मानक में भी ये केंद्र फेल हो गया। अब जरा यहाँ बन रहे गरम गरम पूड़ी सब्जी को भी देखिए। ये स्वादिष्ट व्यंजन यहाँ आने वाले ग्राहकों के लिए नहीं है, बल्कि नगर निगम के लिए है। नगर निगम इस भोजन को पैक कराकर सफाई कर्मियों को भेज रहा है।
ये पैकेट कहाँ ले जा रहे हो, क्या है,
अपने सफाई कर्मचारियों के लिए ले जा रहे हैं। वहाँ से जेडो साहब ने दिलवाए हैं, यहाँ से खाने के लिए पैकेट है।
कौन से जेडो, क्या नाम है
हमारे जेडो साहब का नाम राजीव सिंघल जी है।
जी? तो ये कितने पैकेट खाने, कौन सा खाना खिला रहे हो, क्या है?
अब जो जैसा जैसा निगम देगी वैसा ही खाना पड़ेगा।
मेहनत ज़्यादा पड़ रही है।
और मेहनत तो पड़ती है, वो तो काम तो करना ही पड़ता है।
कहाँ से ले जा रहे हैं ये अभी,
जी अभी बस स्टैंड से ले जा रहे हैं, बस स्टैंड दीनदयाल रसोई से।
कौन सी?
हालांकि नियम यह है कि इस केंद्र से खाने को पैकेज नहीं किया जा सकता, लेकिन यहां से पैक करा के भोजन कहीं और ले जाया जा रहा है। मतलब चौथे मानक में भी ये केंद्र फेल हो गया। दीनदयाल रसोई केंद्र की बदहाल हालत के बारे में जब यहां के निगम आयुक्त से बात की तो उन्होंने साफ कहा कि अभी तक ऐसी कोई शिकायत नहीं आई है, लेकिन वो इस मामले की गंभीरता से जांच करवाएंगे।
देखिए, दीनदयाल रसोई अंतर्गत हमारे यहाँ जो भी किचन संचालित हो रही है वहाँ पे माननीय सांसद महोदय मेरे द्वारा स्वयं वरिष्ठ जन लोगों ने जाके स्वयं देखा है, लोग निरीक्षण भी करते हैं और कभी इस प्रकार की कोई शिकायत नहीं आई। क्योंकि आपने ये बताया है तो एक बार हमारे अपर आयुक्त स्तर के अधिकारी से हम इसकी जांच कराएंगे और हमको कोई अगर कमी मिलती है तो उस पर हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे, क्योंकि ये अत्यंत महत्वपूर्ण योजना है, इसमें हम किसी प्रकार की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे।
देखा गया है कि वहाँ बाहर तो लोगों को सूखी रोटी और वो मिल रही थी, लेकिन अंदर पूड़ियाँ बन रही थी लोगों के लिए पैकेट जाने थे, खाने वालों का कहना था
मैं इसकी तफ्तीश करा लूँगा। आपने जो पॉइंट रेस किया है मैं इसकी तफ्तीश कराऊंगा और जो भी कार्रवाई होगी हम कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे।
3-3 हजार पैकेट नगर निगम के कर्मचारियों के लिए बन के जा रहे हैं। क्या योजना के अंतर्गत सही है रसोई से जाना?
इसका हम चेक करा लेंगे, मैंने आपको बताया, इसकी हम जांच पड़ताल करके जो भी कार्रवाई होगी करेंगे।
Gwalior के बस स्टैंड के पास मौजूद दीनदयाल रसोई केंद्र सभी मानकों पर फेल हो गया। फिलहाल इस मामले की जांच का भरोसा अधिकारी ने दिया। उम्मीद रखिए कि कुछ अच्छा होगा और मामा के इस महत्वाकांक्षी योजना से गरीब संतुष्ट होकर जाएंगे और सरकार का धन्यवाद करेंगे। Gwalior से सर्वेश पुरोहित की रिपोर्ट।